Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. मित्रों, आज से ही शिक्षण विधियों की नई टेस्ट सीरीज शुरू की है एग्ज़ाम की डेट को देखते हुए। जैसा कि खुद मुख्यमंत्री जी घो-, घोषणा कर रहे हैं कि आपका reet exam 25 अप्रैल को है, लेकिन फिर भी लड़के मानने को तैयार नहीं है। अब तो मान जाओ भाई, 25 अप्रैल को ही आपका एग्ज़ाम होगा। मित्रों, सुबह 6 बजे मैंने R B S C eleventh psychology की बुक से नई टेस्ट सीरीज शुरू की है, तो उसका एक वीडियो मैंने डाल दिया है, आप उस वीडियो को ज़रूर जाकर देखिए। उसमें भी आपको 20 प्रश्न मिलेंगे और बिल्कुल नए प्रश्न मिलेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर भी 20 प्रश्न हैं जो दोनों लेवल के लिए उपयोगी है। रोजाना कम से कम 2 टेस्ट आएंगे, विज्ञप्ति के बाद रोजाना कम से कम 4 टेस्ट आएंगे आपके। तो आप चैनल के साथ जरूर जुड़कर रहिए, आपको निश्चित रूप से एग्जाम में इसका बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। 4 महीने का समय है, बहुत ही जल्द आपके लिए एग्ज़ाम संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें भी मैं बताने वाला हूं वीडियो के माध्यम से। आपका पहला क्वेश्चन है, पठन शिक्षण की दृष्टि से गद्य पाठों के प्रकार है 2, 3, 4, 5। तो मित्रों, पठन शिक्षण की दृष्टि से गद्य पाठों के प्रकार की बात करें तो वो है 2। कितने प्रकार होते हैं? 2 प्रकार होते हैं गद्य पाठों के। किसकी दृष्टि से? पठन शिक्षण की। मतलब प्रथम विकल्प आपका सही है प्रथम क्वेश्चन में। मित्रों, प्रश्न नंबर 2 पे चलते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन है आपका, ये मैंने पूर्व एग्जाम के कुछ क्वेश्चन लाया हूँ, आज फर्स्ट डे है, डे है, लेकिन साइकोलॉजी के पूरे के पूरे नए प्रश्न हैं, यहाँ पर भी आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा। सेकंड प्रश्न है साथियों, जिस प्रकार चित्रकार के लिए तुलिका और फलक वांछनीय है, ठीक उसी प्रकार अथवा उससे भी कुछ अधिक अध्यापक के लिए श्यामपट्ट तथा खड़िया के टुकड़े का महत्व है। ये दोनों वस्तुएं सफल अध्यापक की सतत संगिनी हैं। यह कथन किसका है? पंडित सीताराम चतुर्वेदी का, एम पी मुफाद का, ई बी वेस्ले का और रायबर्न का। तो मित्रों, उपरोक्त कथन कहा गया है पंडित सीताराम चतुर्वेदी के द्वारा। किसके द्वारा कहा गया है? पंडित सीताराम चतुर्वेदी। प्रथम विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न संख्या 2 में कि भाई जो एक चित्रकार है उसके लिए तुलिका और फलक जिनसे वो चित्र बनाता है उनके बिना चित्र नहीं बन सकता। ऐसे एक जो अध्यापक है उसके लिए भी एक शामपट और खड़िया का टुकड़ा, जिसको अपन नॉर्मली चौक कहते हैं ना, चौक कि भाई नॉर्मली भाषा में उसको चौक कहते हैं, तो अध्यापक भी शामपट और जो एक चौक का टुकड़ा है उसके बिना शिक्षण नहीं करा सकता, ऐसा कहना था पंडित सीताराम चतुर्वेदी का। प्रथम विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न संख्या 2 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं मित्रों, प्रश्न नंबर 3, तीसरा क्वेश्चन आपके है, भाषा में निदानात्मक परीक्षण है जिसके द्वारा अनुसंधानकर्ता छात्र के भाषागत दोषों को खोजता है जो अपने स्कूल के विषय में सामान्य प्रगति नहीं कर पाते हैं। उपयुक्त परिभाषा किसके अनुसार है? बायती, शोनेल, क्रोनबेक और एस एस रावत। तो मित्रों जो निदानात्मक परीक्षण है वो जो छात्र है उनमें जो भाषा संबंधी कमियां हैं वो प्रगति क्यों नहीं कर पा रहे हैं, उन सभी कारणों को जानना जानना ही क्या कहलाता है? निदानात्मक परीक्षण। ऐसा कहने वाले मित्रों प्रश्न संख्या तीन में विकल्प नंबर दो आपका सही रहेगा। प्रश्न नंबर चार पे देख, देखते हैं साथियों। प्रश्न नंबर चार, लिखाई का कार्य पढ़ाई के कार्य से पूर्व शुरू होना चाहिए क्योंकि लिखाई पढ़ाई की अपेक्षा सरल है। लेखन शिक्षा के संदर्भ में यह मत व्यक्त किया है श्रीमती मोंटेसरी ने, डॉक्टर आत्मानंद मिश्र ने, मिस पार्कहर्स्ट ने और कुक ने। तो मित्रों लिखाई का कार्य तो पहले और पढ़ाई का बाद में, तो सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना, ऐसा कहने वाली थी श्रीमती मैडम मारिया मोंटेसरी। प्रथम विकल्प सही रहेगा साथियों चौथे क्वेश्चन में। प्रश्न नंबर पांच पे चलते हैं साथियों। प्रश्न नंबर पांच है आपके, किसी बड़ी वस्तु के छोटे नमूने को कहते हैं प्रतिमूर्ति, चित्र, वास्तविक पदार्थ, ग्रामोफोन। तो मित्रों कोई बड़ी वस्तु है उसका जो छोटा नमूना है उसको प्रतिमूर्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रतिमूर्ति। जैसे मान लीजिए ताजमहल है, अब बच्चों को आप ताजमहल के बारे में बता रहे हो तो ऐसा है नहीं कि भाई आप हर बार बच्चों को ताजमहल घुमाने ले जाओगे, तो आप क्या करोगे कि उसका छोटा सा कोई रूप, छोटा सी कोई मूर्ति या फिर छोटा उसका रूप लेके आओगे तो उसको ही प्रतिमूर्ति या नमूना कहा जाता है साथियों। प्रथम विकल्प सही रहेगा आपका प्रश्न संख्या पांच में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छह है मित्रों, निम्न में से उपन्यास शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। छात्रों को स्वस्थ मनोरंजन की ओर उन्मुख करना, छात्रों को द्रुत गति से मौन वाचन का अभ्यास कराना, अभिनय में निपुणता प्रदान करना, भाषा एवं शैली के प्रचलित रूप से परिचित करना। तो मित्रों कौन सा उद्देश्य उपन्यास शिक्षण का नहीं है? देखिए पहला, दूसरा और चौथा तो उपन्यास शिक्षण का उद्देश्य है, किंतु अभिनय में निपुणता ये उपन्यास का उद्देश्य न होकर मित्रों ये नाटक शिक्षण का उद्देश्य है। किसका है? नाटक शिक्षण का। इसलिए आपका तीसरा विकल्प यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न संख्या छह में।
नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात पे चलते हैं साथियों। निम्न में से रचना शिक्षण की विधि नहीं है। प्रवचन विधि, निर्देशन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, भाषा संसर्ग विधि। तो मित्रों कौन सी विधि रचना शिक्षण की नहीं है? देखिए प्रवचन है, प्रश्नोत्तर है, निर्देशन है, लेकिन भाषा संसर्ग विधि रचना की न होकर व्याकरण शिक्षण की विधि है साथियों। किसकी है? व्याकरण की। इसलिए चौथा विकल्प ही आपका सही आंसर है प्रश्न संख्या सात में। चलिए आठवां क्वेश्चन पे देखेंगे। आठवां क्वेश्चन क्या है? प्रारंभिक अवस्था में बालक भाषा सीखता है निरीक्षण, अनुकरण, श्रवण द्वारा, निरीक्षण, श्रवण, अनुकरण द्वारा, श्रवण, निरीक्षण, अनुकरण द्वारा, श्रवण, अनुकरण, निरीक्षण द्वारा। तो आपको यह देखना है क्रम कौन से में सही जमा हुआ है। तो मित्रों देखिए, निरीक्षण पहले बालक नहीं करेगा, पहले तो क्या करेगा बालक? श्रवण करेगा, तो ये दोनों में से एक रहेगा। अब श्रवण के बाद में बालक निरीक्षण करेगा या अनुकरण करेगा? तो मित्रों देखिए, श्रवण के बाद में एक बार बालक निरीक्षण करेगा फिर अनुकरण करेगा, इसलिए तीसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या आठ में। नेक्स्ट नौवां प्रश्न पे आते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर नौ है, वाक्य विश्लेषण के शिक्षण हेतु उपयुक्त विधि है। आगमन, निगमन, गीत अभिनय और उक्त सभी। तो मित्रों वाक्य का विश्लेषण करना है, वाक्य को अलग-अलग भागों से तोड़ करके अच्छी तरह से समझाना है, तो उसके लिए आगमन विधि सबसे बेस्ट है। कौन सी विधि? आगमन विधि। प्रथम विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या नौ में। चलिए देखेंगे प्रश्न नंबर दस को। वाक्य की पूर्णता के लिए आवश्यक है योग्यता, आकांक्षा, आसक्ति और सभी। सॉरी, ये प्रश्न मेथड का न होकर के हिंदी ग्रामर का ये प्रश्न ले लिया गया था, हिंदी ग्रामर। तो फिर भी आप देख लीजिए, जो वाक्य है उसकी पूर्णता के लिए योग्यता भी होना चाहिए, आकांक्षा, आसक्ति सभी चीज़ों का होना आवश्यक है, इसलिए उक्त सभी वाला विकल्प सही है प्रश्न दस में। प्रश्न नंबर ग्यारह देखेंगे मित्रों। प्रश्न नंबर ग्यारह है, मौन वाचन, वचन नहीं है सॉरी ये वाचन लिखा था। मौन वाचन से क्या लाभ है? ज्ञान की वृद्धि, अवकाश के समय का सदुपयोग, खरीदी गई किताबों का सदुपयोग और शारीरिक वृद्धि। तो भाई मौन वाचन से शारीरिक वृद्धि तो होगी नहीं, ये तो साफ-साफ दिख रहा है कि गलत है। और खरीदी गई किताबों का सदुपयोग ये तो गलत है ना, ऐसा तो ऐसा थोड़ी होता है, ये भी गलत है मित्रों। ज्ञान की वृद्धि इसका सही आंसर है और अवकाश के समय का सदुपयोग भी इसका सही आंसर माना गया था। मतलब प्रथम और दूसरा दोनों ही विकल्प सही है मित्रों प्रश्न ग्यारह में कि ज्ञान की वृद्धि भी होती है और अवकाश के समय का सदुपयोग भी हो जाता है।
प्रश्न नंबर बारह है साथियों, बालक परिवार में रहकर कैसी भाषा सीख जाता है? सांकेतिक, लिखित, बोलचाल की और इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों, एक बालक है जो परिवार में रहकर बोलचाल की भाषा सीखता है। कैसी भाषा सीखता है? बोलचाल की सीखता है साथियों। विकल्प नंबर तीन सही है, सांकेतिक, लिखित। लिखित तो विद्यालय में सीखेगा वो तो, हाँ बालक लिखित वहां परिवार में भी सीख सकता है, लेकिन ज्यादा तो विद्यालय में ही सीखेगा पूर्ण रूप से। हालांकि बोलचाल की पूरी भाषा वो सीख जाता है साथियों, इसलिए तीसरा विकल्प सही है बारहवें क्वेश्चन में। प्रश्न तेरह, समतल पर बिखरी सामग्री को बहुत तेज प्रकाश द्वारा पर्दे पर प्रतिबिंब किया जा सकता है। फिल्म स्ट्रिप के माध्यम से, स्लाइड के माध्यम से, एपिडाइस्कोप के माध्यम से, मैजिक लालटेन के माध्यम से। तो साथियों, समतल पर बिखरी सामग्री को बहुत तेज प्रकाश द्वारा पर्दे पर एपिडाइस्कोप के माध्यम से प्रतिबिंबित किया जा सकता है। कौन से सहायक सामग्री के माध्यम से? एपिडाइस्कोप। आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न तेरह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे चलेंगे साथियों। प्रश्न नंबर चौदह है, दृश्य श्रव्य सामग्री की आवश्यकता निम्न में से किस विधि के लिए आवश्यक नहीं है? समस्या समाधान विधि, व्याख्यान विधि, योजना विधि और उपरोक्त सभी। तो मित्रों देखिए, योजना विधि में भी दृश्य श्रव्य सामग्री चाह सकती है, समस्या समाधान विधि में भी इसकी आवश्यकता पड़ सकती है, लेकिन व्याख्यान विधि में तो सहायक सामग्री क्या करेगी, उसमें तो सिर्फ व्याख्यान ही देना है। इसलिए मित्रों प्रश्न चौदह में दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह साथियों, पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से प्रक्षेपित सामग्री नहीं है। Film, opaque projection, bulletin board, film खंड। तो साथियों कौन सी सामग्री प्रक्षेपित नहीं है? प्रक्षेपित सामग्री सभी जानते होंगे आप, मैंने पढ़ा भी रखा अच्छी तरह से इसको। तो साथियों देखिए जो फिल्म है, ओपेक प्रोजेक्शन है, फिल्म खंड है, ये सभी तो क्या प्रक्षेपित सामग्री है, किंतु जो बुलेटिन बोर्ड है ये प्रक्षेपित सामग्री नहीं है, इसलिए तीसरा विकल्प ही आपका सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर सोलह, शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? विषय का निर्धारण, उद्देश्यों का निर्धारण, बिंदुओं का निर्धारण, समय का निर्धारण। तो मित्रों राइट आंसर बताइए सोलहवें क्वेश्चन में इसका सही आंसर क्या रहेगा। साथियों अगर बात करें इसके सही आंसर की तो इसका सही आंसर रहेगा उद्देश्य निर्धारण, विकल्प नंबर दो। क्योंकि साथियों उद्देश्य का निर्धारण ही सबसे महत्वपूर्ण होता है कि आखिर हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो इससे कौन से उद्देश्य की पूर्ति होगी। साथियों इसलिए दूसरा विकल्प आपका सही आंसर है प्रश्न सोलह में।
प्रश्न नंबर सत्रह है मित्रों, शिक्षण मूल्यांकन के उद्देश्य होते हैं पाँच सात तीन आठ। तो मित्रों राइट आंसर बताइए इसका भी, शिक्षण मूल्यांकन के कितने उद्देश्य होते हैं? देखिए तीन उद्देश्य होते हैं। कितने उद्देश्य होते हैं शिक्षण मूल्यांकन के? तीन उद्देश्य ही माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के द्वारा माना गया है। तो विकल्प नंबर तीन सही है साथियों प्रश्न सत्रह में। प्रश्न नंबर अट्ठारह, मौन वाचन का मूल्यांकन किस परीक्षा के द्वारा किया जा सकता है? पूर्ति परीक्षा, सत्यासत्य परीक्षा, बहुविकल्पीय परीक्षा, सभी। तो मित्रों मौन वाचन बच्चों से करवा रहे हो तो उससे आप पूर्ति परीक्षा भी करवा सकते हो, सत्यासत्य परीक्षा के माध्यम से भी आपको पता लग सकता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से भी पता चल जाता है। तो उक्त तीनों आपका सही आंसर है साथियों। प्रश्न नंबर अट्ठारह में चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न उन्नीस और सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, निदान की परीक्षण विधि के प्रकार होते हैं सात दो चार आठ। तो साथियों निदान की परीक्षण विधि के दो प्रकार होते हैं, व्यक्तिगत और सामूहिक। कितने प्रकार होते हैं? दो। दूसरा ही विकल्प सही है साथियों। और आज का अंतिम क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन छोटा सा निवेदन, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले साथियों, क्योंकि आपका मोटिवेशन ही हमें वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। प्रश्न बीस है, शिक्षार्थियों के सतत एवं समग्र मूल्यांकन पर प्रभावित, प्रभावी जोर दिया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के द्वारा। प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति मुदालियर आयोग की सिफारिशों में इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अड़सठ थी और दूसरी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी थी उन्नीस सौ छियासी में। उन्नीस सौ छियासी में जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी थी इसने ही सीसीई पर प्रभावी रूप से जोर दिया था। तो प्रथम विकल्प सही है बीसवें क्वेश्चन में। आज के लिए इतना ही साथियों, बहुत ही जल्द मुलाकात वापस होगी आपसे। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का जो वीडियो को लास्ट तक देख रहे हैं।